में आपका स्वागत है दोस्तों। मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूँ एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और दोस्तों आज का जो टॉपिक है अंकशास्त्र यानी कि numerology से रिलेटेड है। और इस टॉपिक में जो डिस्कस करने जा रहा हूँ उसका नाम है accuracy of numerology. क्योंकि numerology को लेकर एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन सबके माइंड में आता है, सबके मन में आता है कि कितना सही है, क्या है ये, इसमें सच्चाई है भी कि नहीं है, कि फेक है, इसमें क्या अवधारणा है, जो पीछे की अवधारणा चली आ रही है, कैसे हम बता सकते हैं किसी के बारे में कि आप ऐसे हो, नंबर कैसे बता सकता है। ये सब सारे क्वेश्चंस का जवाब इसको आप इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रहा है कि क्या है एक्यूरेसी और कैसे हम numerology में देखते हैं इस चीज़ों को। तो अगर हम बात करें एक्यूरेसी का numerology में, तो किसी भी चीज़ की एक्यूरेसी किसी न किसी पैरामीटर पर डिपेंड करती है। और numerology का जो एक्यूरेसी है, जो सच्चाई है, कितना सही होगा, वो दो चीज़ों पर डिपेंड करता है, एक एनालिसिस और दूसरा प्रेडिक्शंस। एनालिसिस का मतलब ये है कि आप कैसे नंबर को एनालाइज कर रहे हैं और क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं, दोनों दो चीज़ें हैं। एक एनालाइज करना और दूसरा प्रेडिक्ट करना कि हाँ आपके साथ ये चीज़ होने वाला है और आप ये चीज़ को गवर्न कर रहे हैं। दो चीज़ें, आप ये चीज़ को गवर्न कर रहे हैं, इस तरह का एट्रीब्यूट्स है आपके साथ, इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक हैं और आपके साथ ये होगा, बोथ आर डिफरेंट. यानी कि एनालिसिस का मतलब ये है कि आप चीज़ों को एनालाइज कीजिए कि क्या है, क्या चीज़ इसमें इंक्लूड है और क्या इसका मतलब है और इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, उसको हम प्रेडिक्शन बोलते हैं। तो दो एक्यूरेसी दो पॉइंट पर डिपेंड करती है, एक एनालिसिस दूसरा प्रेडिक्शन। एक है कि एनालिसिस हम क्या कर रहे हैं, एनालिसिस में कितना सच्चाई है, क्योंकि ये जो ऑकल्ट साइंस है, numerology जो है, ये डेटा साइंस जो है, ये एक साइंस की तरह बिहेव करता है, साइंस की तरह इसको हम कंसीडर करते हैं। और साइंस है तो उसके पीछे लॉजिक होगा, उसके पीछे प्रूफ्स होंगे, उसके पीछे कुछ ना कुछ सच्चाई होगी और उसके बेसिस पे हम कुछ डिसाइड करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं और उसके हिसाब से हम प्रेडिक्ट करते हैं। अब बात आते हैं एक्यूरेसी में, तो accuracy of numerology जो है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करेगा, एक तो न्यूमरोलॉजिस्ट और एक एनालिस्ट। जो हमें एनालाइज कर रहे हैं, एनालाइज एनालिसिस करवा रहे हैं, वो कैसे हैं, वो न्यूमरोलॉजिस्ट जो हैं या एनालिस्ट जो हैं, उनकी क्या कैपेबिलिटी है, वो कितने जानकार हैं, वो किस तरह से किस चीज़ को रेफरेंस लेकर एनालिसिस करते हैं, ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेकेंड पॉइंट ये है एक्शन, कि आपके बारे में मैंने कुछ बताया और उसके बाद आपका एक्शन क्या है, ये भी डिसाइड करता है कि आपकी जो प्रेडिक्शन है और एक्यूरेसी है वो क्या है। अगर मैं आपके बारे में, एक, मैं एक न्यूमरोलॉजिस्ट हूँ या एक मैं एक एनालिस्ट हूँ, एक डेटा साइंस के बारे में, अंकशास्त्र के बारे में मुझे जानकारी है, मैं कुछ एनालाइज करके चीज़ों को स्टडी करके आपके बारे में बताता हूँ कि आपके साथ ऐसा है, आपके साथ ऐसा हो सकता है, लेकिन अगर आप एक्शन उस हिसाब से नहीं लेंगे तो आपकी जो प्रेडिक्शंस हैं वो गलत हो जाएगी। तो अगर हम बात करें एक्यूरेसी, तो एक्यूरेसी एक रेफरेंस टर्म है और एक्यूरेसी का मतलब ये है कि accuracy depends upon our actions. हम क्या एक्शन लेते हैं, क्योंकि हमारे पास अगर सपोज हमारे स्ट्रेंथ वीकनेस मुझे पता है और उसके हिसाब से मैं एक्शन नहीं लूँगा तो चीज़ें हमारे साथ नहीं होंगी। तो ये हम प्रेडिक्ट करते हैं कि ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, और इस चीज़ की एनर्जी आपके पास है और आपको ये चीज़ सूट करता है और आप इसके जो प्रभाव है आप पे ज़्यादा है, यही है एनालिसिस, और एक्शन आपका डिसाइड करेगा प्रेडिक्शन का। तो कुल मिला जुला कर मैं ये बोलूँ तो एक्यूरेसी जो है वो दोनों चीज़ों पे डिपेंड करता है। एक जो आपका एनालिसिस जो हुआ है आपके बारे में, आपके नंबर्स जिसका प्रभाव है आपके ऊपर वो किस लेवल का है और उसके प्रति आपका एक्शन क्या है, आपका रिएक्शन क्या है, वो आपकी एक्यूरेसी को डिसाइड करेगा। आई होप कि आपको समझ गया आ गया होगा कि एक्यूरेसी का मतलब क्या है। अगर हम देखें एक्यूरेसी के टर्म में तो numerology जो है ये एक जीपीएस सिस्टम की तरह काम करता है। ये आपको गाइड करता है कि आपको यहाँ ऐसे है, ऐसे है, आपके पास ये ऑप्शन है, अगर आप ऐसे जाएंगे तो आपको इस तरह की समस्याएं आएंगी, अगर इस तरह से पाथ को फॉलो करेंगे तो इस तरह की समस्या आएंगी, इस तरह से काम करेंगे तो आपको ज़्यादा सूटेबल है, इस तरह से काम करेंगे तो आपको सूटेबल नहीं है, क्योंकि आप इस तरह से आपकी पर्सनालिटी जो है आप इस तरह से हैं। ये एक जीपीएस सिस्टम की तरह काम करती है। इस पॉइंट को मुझे ध्यान में रखना है और आप लोगों को भी ध्यान में रखना है कि क्या है पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट ये है कि ह्यूमन बीइंग के पास एक स्पेशल पावर है। इंसान के पास हम बोले तो एक अलग ही एनर्जी, एक अलग ही पावर है जो किसी भी दूसरे प्राणी के पास नहीं है। तो हमारा हार्ड वर्क, हमारा विल पावर, हमारा enthusiasm, intuition, logical thinking, common sense, ये सब क्या है? ये सब एक ऐसा पहलू है जो हमारे चीज़ों को चेंज कर देता है। हमारे पास ये पावर है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। तो सेकंड पॉइंट ये है कि आपके पास जो numerology है एक जीपीएस सिस्टम की तरह काम करता है, और दूसरा ह्यूमन बीइंग के पावर एक स्पेशल पावर है, उसके विल पावर को देखें, उसके एंथुजियाज्म को देखें, इंट्यूशन को देखें, लॉजिक को देखें, कॉमन सेंस को देखें, तो वो चीज़ों को आराम से चेंज कर सकता है। तो ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट ये है, numerology can provide guidance but human being has the power to shape their destiny. Numerology क्या है? Numerology एक गाइडेंस है, एक इंफॉर्मेशन सिस्टम है, एक जीपीएस है, एक नेविगेशन सिस्टम है, और आप ह्यूमन बीइंग होकर उसको कैसे यूज करते हैं यही आपका डेस्टिनी बनेगा। आपको सब कुछ पता है लेकिन आपके एक्शंस जो हैं, आपके जो कर्म हैं उसके हिसाब से नहीं है, तो आपका डेस्टिनेशन जो होगा, आपकी डेस्टिनी जो होगी वो सही जगह पर नहीं पहुंचेगी। तो ये तीन पॉइंट है अब एक्यूरेसी को समझने का कि कोई भी चीज़ एक्यूरेट तब होगा जब हम उसके हिसाब से काम करेंगे रिजल्ट आएगा, उसके हिसाब से काम नहीं करेंगे रिजल्ट नहीं आएगा, तो एक्यूरेट नहीं है। मैं कुछ भी बोल दूँ, कितना भी बड़ा कोई न्यूमरोलॉजिस्ट है, डेटा साइंस का नॉलेज रखने वाला है, अंकशास्त्र का नॉलेज रखने वाला है, वो किसी के बारे में एनालिसिस करके उसके से जो नंबर प्रभावित है उस आदमी उसके बारे में बताता है और एक्शन नहीं लेगा तो वो चीज़ें नहीं होंगी।
तो आपको इन चीज़ों को समझना है कि कैसे नुमेरोलॉजी हमारे लाइफ में इफेक्ट लाएगी और क्या है। हाँ, आपका ऊपर किस एनर्जी का ज़्यादा इफेक्ट है ये नुमेरोलॉजी बताता है, आपके वीकनेस को, आपके स्ट्रेंथ को, आपके अपॉर्चुनिटी को, आपके थ्रेट्स को, आपके काम करने के तरीका को, आपके थिंकिंग पैटर्न को। अगर आपको समझ में आ गया तो उस डायरेक्शंस में आप काम करेंगे तो आपको हेल्पफुल होगा, तभी जाकर एक्यूरेसी होगी। ऐसे कोई प्रेडिक्ट कर देगा कि आपके साथ सिक्स मंथ के बाद ये होगा, आपके साथ आज के लिए ऐसा साल है, ये एक्यूरेसी नहीं देगा जब तक आप उस पर एक्शन और आप उस पर काम नहीं करेंगे। तो ये रहा एक्यूरेसी से रिलेटेड जो नुमेरोलॉजी की एक्यूरेसी है। और इसके प्रति जो आपके क्वेश्चन से डाउट्स हैं उसको कमेंट के माध्यम से लिखिए। और एक बेसिक कंसेप्ट यही है कि एक डेटा साइंस है, एक साइंस की तरह काम करता है और इससे हमारी चीज़ों को पता चलता है और कैसे चीज़ों को हम चेंज कर सकते हैं, ग्रोथ कर सकते हैं, इन चीज़ों को अपनाकर ये हमें नुमेरोलॉजी के माध्यम से पता चलता है। हमें यही यही है इसकी एक्यूरेसी कि हमें आपके बारे में पता चल जाए, आप क्या होल्ड कर रहे हैं उसके बारे में पता चलता है। अब उसको कैसे आप कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं ये आपके ऊपर है और यही डिसाइड करेगी आपकी डेस्टिनी को और आपकी एक्यूरेसी को। तो दोस्तों अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो मैंने इसमें यही डिस्कस किया कि accuracy of numerology जो यही है कि न्यूमरोलॉजी एक जीपीएस सिस्टम की तरह है, ये आपको गाइडेंस देता है, आपको एक पाथ देता है और आपकी एनर्जी को बताता है कि आप क्या होल्ड कर रहे हैं और उसको आप कैसे कैरी फॉरवर्ड करके चीज़ों को चेंज कर रहे हैं। एक फुला फुली जो है ह्यूमन बीइंग पे डिपेंड कर रहा है और उसको आदमी जैसे चाहे ऐसे कर सकता है। अगर आपके नॉलेज में अगर कुछ एड ऑन हुआ इस वीडियो के माध्यम से, इसको लाइक शेयर जरूर कीजिए। और आपका जो कुछ पॉइंट्स है, चाहे आप किस नंबर से ज़्यादा प्रभावित हैं और आपका फेवरेट नंबर क्या है और उसकी वाइब्रेशंस क्या आपको प्रदान करती है, आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर मुझे सूचित कीजिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और पॉजिटिव एनर्जी वाइब्रेशंस के साथ काम कीजिए ताकि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएँ। थैंक यू दोस्तों, और मैं आशा करता हूँ कि आने वाले वीडियो।